हेलो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में बहुत सारे पंछी ऐसे हैं जो बिना पानी के मर रहे हैं। तो आप अपने प्लांट्स की केयर के साथ साथ अपने घर की छत के ऊपर किसी मिट्टी के बर्तन में पानी डालकर जरूर रखें, ताकि जो जिन पंछियों को पानी नहीं मिलता वो पंछी पानी पी सके। इससे क्या है कि पंछी जीवित रहेंगे और आपका भला होगा। तो ये जो काम है ये आप जरूर करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो दो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हैं और ये जो फर्टिलाइज़र हैं वो बिल्कुल ठंडे हैं। जून के महीने में आप अपने पौधों में जितने भी आपके पौधे हैं सभी पौधों में आप ये जो दो फर्टिलाइज़र हैं वो दे सकते हैं। इन्हें किस तरीके से आपने तैयार करना है वीडियो में आगे मैं आपके साथ प्रॉपर शेयर करूंगा। तो उससे पहले मैं बात कर लेता हूं कि और आपने कौन सी बातों का ध्यान रखना है गर्मी में जून के महीने में पौधों की अच्छी केयर के लिए, पौधों की देखभाल कैसे करनी है, कैसे आप अच्छी जो ग्रोथ है वो ले सकते हैं। तो सबसे पहला काम तो आपने क्या करना है कि हर रोज़ जैसे आप पानी देते हैं आप ऊपर से पानी दीजिए। पत्तियों को जो पानी है वो दिन में दो बार लगना चाहिए, तो सुबह के आठ नौ बजे और शाम को चार से पाँच बजे। इससे क्या होगा कि एक तो जो सुबह आप पानी देंगे जितनी भी तेज़ धूप पड़ेगी पत्तियां ठंडी रहेंगी, नमी बनी रहेगी, जो ह्यूमस है वो बनी रहेगी, जिससे क्या है कि आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा। पत्तियों के ऊपर अगर पानी मारेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। शाम के टाइम क्या होता है कि जो दिन में जो धूप पड़ती है या फिर जो मिट्टी वगैरह पत्तियों के ऊपर जम जाती है, तो अगर आप शाम के टाइम पानी मारेंगे तो पौधे फ्रेश होंगे और दूसरा जो मिट्टी वगैरह होगी वो पत्तों से हट जाएगी, जिससे आपके पौधे देखने में भी अच्छे लगेंगे और पौधों की जो ग्रोथ है वो भी काफ़ी अच्छी निकल कर आएगी। तो नर्सरी में इस समय ये जो काम है दोनों वो प्रॉपर किए जाते हैं। तो चलिए भी बात कर लेते हैं जो फर्टिलाइज़र है वो आपने कैसे तैयार करना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि एक लीटर पानी लेना है, जैसे आप देख सकते हैं। साथ में आपने क्या करना है कि ये बनाना के छिलके हैं तो इन्हें आपने किस तरीके से यूज़ करना आप देखिए। आपने हल्के हल्के इनके जो टुकड़े हैं, जो पीस हैं वो बना लेने हैं और इन्हें एक लीटर पानी में आपने ऐड कर देना है, जैसे मैं ऐड कर रहा हूँ। इससे क्या होगा कि आपका पौधा बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा। बनाना से आपके पौधे को जो पोटास है, आयरन है, बहुत अच्छी मात्रा में मिलेगा। अच्छी ग्रोथ के लिए आप अपने पौधे में ये जो बनाना पील फर्टिलाइज़र है, जो हम Liquid Fertilizer तैयार करते हैं, मंथ में आप एक बार ज़रूर दें। तो जो छिलके हैं वो हमने डाल दी हैं। तो अभी हम इसे जो है थोड़ा सा हिलाएंगे और इसे हम दो दिन के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा ये फर्टिलाइज़र बनकर तैयार हो जाएगा तो आपको दिखाएंगे और प्लांट्स में कैसे देना है वो भी आपको बताएंगे। तो दूसरा ये जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं अभी ये वाला, ये दोस्तों है सरसों की खली, मस्टर्ड केक। ये भी आपको आपके आसपास से कहीं से भी मिल जाएगा, बिल्कुल ऑर्गेनिक है। इससे आपके पौधे को काफ़ी पावर मिलेगी, इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस काफ़ी मात्रा होती है। और दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इससे आपके पौधे को अच्छी पावर मिलेगी और इसका कोई नुकसान भी नहीं है। गर्मी में इस पौधे का कोई नुकसान नहीं है। तो ये जो फर्टिलाइज़र है, ये दोनों फर्टिलाइज़र आपने जो गर्मी के मौसम में जून के महीने में अपने पौधों में देने हैं। तो दोस्तों जो ये फर्टिलाइज़र है ये मेरे पास पहले से बना हुआ था, इसलिए मैंने आपको ये डायरेक्ट दिखा दिया। आपने एक लीटर पानी लेना है, उसमें आप दस से पंद्रह ग्राम जो सरसों की खली है वो डाल सकते हैं। तो चलिए अभी हम हमारा जो ये आप देख रहे हैं स्प्रे पंप ये तैयार है, इसमें हमने आधा लीटर पानी पहले से डाल रखा है। अब इसमें आधा लीटर क्या करेंगे, जो हमने बनाना पील फर्टिलाइज़र बनाया था, ये देख सकते हैं आप, ये प्रॉपर बनकर तैयार है। तो ये जो लिक्विड है हम इसमें डाल लेंगे। आधा आपने क्या करना है कि इसमें से बनाना पील फर्टिलाइज़र लेना है, आधा पानी आपने जो नॉर्मल पानी है वो आपने ऐड करना है। एक लीटर आपका ये जो प्रॉपर फर्टिलाइज़र है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो बाद में आपने क्या करना है कि इसके जो स्प्रे है वो आप अपने टोटली प्लांट्स के ऊपर, अगर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं या फिर डेकोरेट प्लांट्स हैं, जो भी आपके पौधे हैं उनके ऊपर इसकी जो स्प्रे है वो कर सकते हैं। इससे आपके पौधों को अच्छी पावर मिलेगी। तो अभी हम सभी में जो जो स्प्रे है वो करेंगे, जिससे हमारे पौधे अच्छे चलेंगे और गर्मी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये आप देख सकते हैं कि जो हम जो है हमारे पास पौधे हैं, इनकी ऊपर भी हम इस तरीके से जो स्प्रे वो कर रहे हैं। साथ में हम जेड प्लांट के ऊपर करेंगे, मधुकामिनी के ऊपर कर रहे हैं, मधुकामिनी की ग्रोथ भी आप देख सकते हैं। तो सभी पौधों में ये जो फर्टिलाइज़र है वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, इससे आपके पौधे बहुत अच्छे से चलेंगे। तो जो दूसरा फर्टिलाइज़र है जो मैंने आपको बताया था, जो सरसों की खली, जो मस्टर्ड केक, आपको वो मार्केट से मिलेगा। बनाना कैसे है वो मैंने आपको बता दिया कि एक लीटर पानी ले, उसमें दस से पंद्रह ग्राम आप ऐड कर दें। आपका तीन से चार दिन के बाद अच्छे से ये जो फर्टिलाइज़र है वो बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका जो कलर है वो पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। इसे आपने क्या करना है कि डायरेक्ट थोड़ा थोड़ा आपने सभी पौधों में देना है। मैं अरिका पाम में भी दे रहा हूँ, अरिका पाम में दे सकते हैं, जितने भी आपके आउटडोर प्लांट्स हो तो में दे सकते हैं आप। जो आपके इंडोर प्लांट्स हैं वो ज़्यादा जो छाया में रहते हैं, धूप में कम रहते हैं, उनमें आप थोड़ा कम दीजिए। जैसे जब बोगनवेलिया है, बोगनवेलिया के ऊपर फ्लावरिंग अभी स्टार्ट हो जाएगी, जैसे बरसातें स्टार्ट होंगी तो बोगनवेलिया में भी ये जो फर्टिलाइज़र है वो मैं दे दूँगा। तो इसका कोई नुकसान नहीं है। इससे क्या होता है कि थोड़ी सी फंगस लगने का जो खतरा है वो रहता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि हफ्ते में एक बार आप सॉइल की जो गुडाई है वो ज़रूर करें, ताकि जो मिट्टी में जो फंगस है वो ना पैदा हो। क्योंकि जो liquid fertilizer banana peel fertilizer बनाते हैं या फिर जो सरसों की खली से हमने ये जो तैयार किया है फर्टिलाइज़र, इससे थोड़ा सा खतरा रहता है कि फंगस लगने के चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन गर्मी में ये प्रॉब्लम नहीं आती, सर्दी में थोड़ी सी ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। तो आप गुडाई कर सकते हैं अपने गमलों की जो सॉइल है उसको अच्छे से गुडाई करके आप फंगस से भी अपने पौधे बचा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो दो फर्टिलाइज़र मैंने आपको बताए, इससे ये सूख रहे पौधे, जैसे आप देख सकते हैं ये खजूरा का पौधा है, ये सूख रहा पौधा भी बहुत अच्छे से ग्रो का होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपने भी ये जो दो फर्टिलाइज़र अपने घर में बिल्कुल फ्री में इन्हें आप तैयार कर सकते हैं। केले के छिलके आप वेस्ट में जो है वो फेंक देते हैं, लेकिन उसे आप यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। और बनाना के छिलकों को आप वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, उन्हें सुखाकर धूप में रखकर दो तीन दिन जैसे वो सूख जाएंगे तो आप डायरेक्ट गमले में भी दे सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। मैंने यही दो आपके साथ फर्टिलाइज़र जो थे वो शेयर करने थे, जो इस समय आप अपने पौधों में दे सकते हैं। जितनी भी तेज़ गर्मी पड़े ये दोनों फर्टिलाइज़र आप दें, जिससे आपके पौधे अच्छे से चलेंगे। और सुबह और शाम के टाइम जो पानी है वो ऊपर पत्तियों के ऊपर मारना ना भूलना, अच्छे से अपने पौधों को पानी देना, आपके पौधे बहुत अच्छे चलेंगे। तो दोस्तों बाय, टेक केयर, हैप्पी।